हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एपीकल्चर में एक sub topic identification of different caste of honey bee इसके बारे में पढ़ेंगे। एपीकल्चर हम जब भी आर्टिफिशियल वे में मधुमक्खियों का पालन करते हैं उसे कहा जाता है। तो मधुमक्खी पालन से पहले हमें उसकी अलग अलग प्रकार की जो कास्ट है उसके बारे में पता होना चाहिए। जो भी मधुमक्खी का छत्ता या बी हाइव होता है उसमें तीन अलग अलग तरह की मधुमक्खियों के कास्ट पाए जाते हैं, जो स्ट्रक्चर और फंक्शन दोनों में एक दूसरे से अलग होते हैं। इन तीन कास्ट को हमने क्वीन, वर्कर और मेल इसमें डिवाइड किया है। क्वीन बी या जिसे हम रानी मक्खी कह सकते हैं, यह किसी भी अंडे से लगभग 16 दिन में मैच्योर होकर बाहर निकलती है और इसके बाद इसे रॉयल जेली पर फीड किया जाता है। रॉयल जेली जो कि एक विशेष प्रकार का भोजन है, वर्कर बीज द्वारा बनाया जाता है और रॉयल जेली पे फीड करने के बाद ही कोई लार्वा रानी मक्खी में बदलता है। कोई भी मक, रानी मक्खी अपने छत्ते में लगभग तीन साल, दो से तीन साल तक सर्वाइव करती है। इसका जीवन काल दो से तीन साल होगा और इस पूरे जीवन काल में ये लगभग तीन लाख अंडे देती है। रानी मक्खी के दो मुख्य काम होते हैं छत्ते में। पहला काम है अंडे देना, जो कि लगातार करती रहती है, लगातार मेट करती है और मेटिंग के बाद ये अंडे देती है। किस तरह का अंडा देना है, ये दो प्रकार के अंडे दे सकती है, फर्टिलाइज और अनफर्टिलाइज्ड। फर्टिलाइज्ड अंडे आगे जाकर नई रानी मक्खी बना सकते हैं या वर्कर बना सकते हैं, जबकि अनफर्टिलाइज एग से मेल या ड्रोन बनता है। तो मक्खी, रानी मक्खी या क्वीन बी किस तरह का अंडा देगी ये डिपेंड करता है कि उस बी हाइव में या उस छत्ते में किस प्रकार की कास्ट की रिक्वायरमेंट है। अगर वर्कर कम हो गए हैं छत्ते में तो वर्कर बी का जो सेल होता है उसके अंदर अंडे दिए जाते हैं, या अगर ड्रोन्स कम हो गए हैं तो ड्रोन की जो सेल होती है, छत्ते का जो भाग होता है उसके अंदर एग लेइंग की जाती है। तो रानी मक्खी का पहला मुख्य कार्य है अंडे देना, और दूसरा मुख्य कार्य है इसके द्वारा एक विशेष प्रकार का केमिकल जिसे हम फेरोमोन कहते हैं वो स्रावित किया जाता है, जिससे कि ये पूरे छत्ते की, पूरी बी हाइव की यूनिटी बना के रखती है। यदि किसी भी बी हाइव में रानी मक्खी नहीं है, किसी कारण से वो मर गई है या कुछ और डैमेज हो गया है, उस केस में ये फेरोमोन उपलब्ध नहीं होता और सारा छत्ता जो है वो बिखर जाता है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो भी बी हाइव है या मधुमक्खी का छत्ता है उसकी फंक्शनिंग, उसकी स्ट्रक्चर फंक्शनिंग पूरी तरह से डिपेंड करती है रानी मक्खी या क्वीन बीन की प्रेजेंस पे, और वही सबका आ, काम भी कंट्रोल करती है और वही इसका स्ट्रक्चर इंटीग्रिटी भी मेंटेन करती है।
एक छत्ते में जितने भी वर्कर ड्रोन्स या जितनी भी बीज पाई जाती हैं, वो लगभग सभी क्वीन बी की ही संतानें या उन्हीं की ऑफस्प्रिंग होती है। क्वीन बी निप्चल फ़्लाइट में किसी और छत्ते के मेल या ड्रोन से हमेशा मेट करती है। कभी भी क्वीन अपने ही छत्ते के ड्रोन से मेटिंग नहीं करती। ये आसपास पाए जाने वाले किसी और बी हाइव के मेल से न्यूप्चल फ़्लाइट में जाकर मेट करती है और वापस अपने छत्ते पर आकर ये एग लेइंग का काम करती है। दूसरा हम अगर देखें तो दूसरी कास्ट है वर्कर बी, जिसे हम श्रमिक मक्खी भी कह सकते हैं। श्रमिक मक्खी जैसे नाम से हम समझ सकते हैं कि ये सबसे ज़्यादा काम किसी भी छत्ते में करती है। किसी भी छत्ते में अलग अलग प्रकार के काम हो सकते हैं। जैसे ही वर्कर बी एग से निकलती है, हम कह सकते हैं कि लार्वा, वर्कर बी का लार्वा एग से हैच होता है, जो जनरली बीस दिन लेता है हैचिंग में। हैच होते ही ये लार्वा अपने ये वर्कर भी अपने काम में जुट जाती है। शुरुआत में जस्ट आफ्टर हैचिंग इसका काम मेनली जो बी हाइव है, जो मधुमक्खी का छत्ता है, उसी में रहकर जो भी कार्य हो सकते हैं उसको करने का होता है। लेकिन जैसे जैसे ये मैच्योर होती जाती है, जैसे जैसे इसकी हैचिंग का समय काफ़ी हो जाता है, उसके बाद ये छत्ते को छोड़कर बाहर जाकर भी काम करने लगती है। जब तक ये छत्ते के काम परफॉर्म करती है, छत्ते की ड्यूटीज़ करती है, तब तक इसको हम हाउस बी भी कहते हैं। और जिस दिन या जब जिस समय से यह कहीं छत्ते से दूर जाकर करने वाले काम करने लगती है तो ये फील्ड बी कहलाती है। तो जैसे जैसे इसकी एज बढ़ेगी वैसे वैसे ये हाउस बी से फील्ड बी में कन्वर्ट हो जाती है, उसका काम बदल जाता है। वर्कर बीज़ के भी अलग अलग प्रकार होते हैं। वर्कर बीज़ जो हाउस बीज़ हैं, इनके काम के प्रकार के आधार पर हम बांटते हैं, वैसे इनकी संरचना सेम होती है। इनके हाउस बी के मुख्य काम होते हैं जो छत्ता है उसकी सुरक्षा करना, छत्ते का रख रखाव करना, बी हाइव अगर कहीं से क्रैक हो गया है तो उसको वापस सील करना, रिपेयर करना, हाइव की क्लीनिंग करना। इसके अलावा हाइव के अंदर जो भी अंडे लार्वा हैं उनकी रेयरिंग, उनकी फीडिंग करना, उनकी क्लीनिंग करना, और साथ ही में कई हनी बी वर्कर बीज ऐसी होती हैं जो क्वीन बी के आसपास ही रहती हैं और क्वीन बी को संभालने का काम करती हैं पूरी तरह से। क्वीन बी क्योंकि पूरे समय अंडे देने में ही बिज़ी होती है तो खुद का फीडिंग, खुद का क्लीनिंग, ग्रूमिंग नहीं कर पाती। तो ये काम भी आ, कुछ वर्कर बीज जो स्पेशल उसके आसपास रहती हैं वही परफॉर्म करती है। इसके अलावा छत्ते में अगर कोई बाहर से इंट्रूडर आ गया है, किसी ने अटैक किया है, कोई छत्ते के अंदर घुस गया है, तो उसको भी किल करना और उसको एक तरह के केमिकल में, जिसको प्रोपोलिस कहते हैं, एक तरह का गम होता है जिसको बी ग्लू भी कहा जाता है, उसमें कवर करके और छत्ते से दूर ले जाना या अगर वो आकार में बड़ा है तो छत्ते के अंदर ही उसको ममीफाई कर देना। ये सारे काम होते हैं हाउस बी के, वर्कर बी में जो हाउस बी है उसके। अब हम वर्कर बी के जो फील्ड बीज़ हैं, जो छत्ते से बाहर जा रही है, उसके काम के के बारे में डिस्कस करते हैं। Worker bees field bees mainly छत्ते से दूर जाकर अलग अलग जगह पे जाकर नेक्टर कलेक्ट करके लाती हैं अलग अलग जगह के फूलों से, और साथ ही में ये पोलन भी कलेक्ट करके लाती हैं। इनकी बॉडी इसके लिए स्पेशलाइज्ड होती है। इसके साथ ही में अगर कोई अटैकर आ गया है, इंट्रूडर आ गया, तो उसको दूर तक भगाने का काम भी फील्ड बी का होता है। वर्कर बी का जीवन काल सामान्यतः छः सप्ताह का होता है। ये सिक्स वीक तक सर्वाइव करती है। कई बार जब इनका विंटर सीज़न है या इनका वर्किंग सीज़न नहीं है, जैसे हम मानते हैं समर और स्प्रिंग जो है उसमें ये हनी बनाती है, शहद बनाती है, उसमें इसका काम लगातार चलता रहता है। तो इस पूरे बिज़ी या व्यस्त व्यस्त वाले जो समय में इनका जीवन काल कम होता है, लेकिन जो सर्दियों का समय है उसमें जीवन काल इनका दो से चार महीने हो सकता है, जबकि इनको शहद बनाने का काम नहीं करना पड़ता, तब ये ज़्यादा समय तक सर्वाइव करती हैं। Next is male bee. Male bee को हम ड्रोन बी भी कहते हैं। ड्रोन हमेशा आ, किसी भी छत्ते में लगभग सौ या मैक्सिमम हज़ार की संख्या तक हो सकते हैं। यहाँ एक चीज़ ध्यान देने योग्य है, किसी एक छत्ते में केवल एक क्वीन भी होती है। ड्रोन्स या मेल सौ से हज़ार तक पाए जाते हैं, जबकि जो वर्कर्स हैं वो लगभग पच्चीस से तीस हज़ार की संख्या में, सबसे अधिक संख्या में किसी भी छत्ते में होते हैं, जबकि सबसे छोटे आकार के वर्कर ही होंगे। तो सबसे छोटे साइज़ के होने के साथ साथ सबसे ज़्यादा संख्या में किसी भी छत्ते में पाए जाएंगे और उसका रख रखाव करेंगे। ड्रोन बीज़ जो होती है वो बेसिकली मेल होती है और ये अनफर्टिलाइज अंडों से लगभग 22 से 23 दिन में निकलती है। इनका छत्ते में सिर्फ एक काम होता है कि ये किसी और छत्ते की रानी मक्खी से मेट करते हैं और उसको फर्टिलाइज़ करने में हेल्प करते हैं। ये अपने बी हाइव का कोई भी काम नहीं करते हैं, ना ही ये इन पोलन कलेक्ट करते हैं, ना ही ये हनी बनाते हैं, ना ही अपने हाइव की क्लीनिंग या डिफेंस में कंट्रीब्यूशन करते हैं। तो एक तरह से हम मान सकते हैं कि इनका ये एक तरह से lazy member of the bee hive है। जब भी विंटर्स आ जाते हैं, विंटर्स में जबकि शहद नहीं बन रहा है, उस समय जो वर्कर बीज़ हैं वो इस प्रकार के लेज़ी ड्रोन्स को अपने छत्ते से बाहर निकाल देती है, अटैक करके उनको छत्ते से दूर कर देती है, क्योंकि अब इनका काम सिर्फ और सिर्फ खाना रह जाता है और ये मेटिंग भी नहीं करते हैं विंटर्स वाले सीज़न में। तो इस तरह से ड्रोन भी जो है वो अगर छत्ते से निकाले जा रहे हैं, इसका मतलब समझना चाहिए कि अब एपीकल्चर का सीज़न ख़त्म हो रहा है, शहद बनने का सीज़न ख़त्म हो गया है।
यहाँ पर इस फ़ोटो में, इस इमेज में अलग अलग क्वीन, वर्कर और ड्रोन बी की स्ट्रक्चर दिखाई गई है। क्वीन और वर्कर दोनों ही फीमेल्स होती हैं जो कि फर्टिलाइज अंडों से निकलती है। इनमें क्वीन सबसे बड़े साइज़ की होती है। एक छत्ता जो भी है, बी हाइव है, उसमें सबसे बड़े साइज़ की क्वीन ही होगी और इसका जो एब्डोमेन है वो पीछे से लंबा और टेपरिंग होता है, पीछे से पॉइंटेड होगा। इसमें पंख छोटे पाए जाते हैं और <clears throat> इसमें स्टिंजर पाया जाता है, ये कह सकते हैं कि इसमें डंक पाया जाता है। ये केवल मेटिंग का काम करती है, इसलिए इसमें पोलन बास्केट और बाकी अन्य उपकरण नहीं पाए जाते। क्वीन मक्खी केवल एक होगी और इसमें वेल डेवलप्ड ओवरीज पाई जाती हैं, जिससे कि ये कंटिन्यूस फर्टिलाइजेशन और एग लेइंग का काम करती है। वर्कर बी भी फीमेल होती है और इसके अंदर भी ओवरीज पाई जाती हैं, लेकिन क्योंकि ये मेटिंग नहीं करती है किसी भी मेल से, इसीलिए ये कभी भी एग लेइंग नहीं करती। लेकिन अगर किसी भी कारण से क्वीन भी अगर छत्ते से चली गई है या <clears throat> इसकी डेथ हो गई है, तो किसी भी वर्कर बी को आगे रॉयल जेली खिलाकर क्वीन में कन्वर्ट किया जा सकता है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो वर्कर बी है वो छत्ते में सबसे छोटे साइज़ की होती है, इसका एब्डोमेन सबसे छोटा होगा, लेकिन इनके पंख जो हैं, विंग्स उनके वेल डेवलप्ड होते हैं और साथ ही में जो इसका हिंड लेग है, साथ ही में इनकी हिंड लेग पर पोलन बास्केट पाई जाती है, जिसमें ये दूर से पोलन, फूलों का जो पोलन है वो कलेक्ट करके अपने छत्ते तक लेकर आती है। थर्ड जो इमेज यहाँ पे देख सकते हैं आप वो है ड्रोन की। ड्रोन जो किसी छत्ते में पाए जाने वाला मेल मेंबर होता है, यह आकार में काफ़ी बड़ा है, आप देख सकते हैं लगभग रानी मक्खी या क्वीन बी के बराबर आप इसको मान सकते हैं। लेकिन इसका जो एब्डोमेन है वो पीछे से गोल या हम कह सकते हैं कि ब्लंट या चौड़ा होता है, जबकि क्वीन बी का पीछे से पतला और टेपरिंग एब्डोमेन होता है। इसका थोरेक्स भी काफ़ी चौड़ा होगा और ड्रोन की आइज़ हमेशा सबसे लार्ज होती है, ये पूरे हेड को लगभग कवर किए रहती है। इसमें डंक और पोलन बास्केट का अभाव होता है, इसीलिए मेल जो है वो कभी भी किसी को स्टिंग नहीं कर सकते, वो डंक नहीं मार सकते, सिर्फ क्वीन और वर्कर बी में ही ये क्षमता पाई जाती है। इसमें भी जो क्वीन बी है वो जनरली किसी को स्टिंग नहीं करती, क्योंकि इसका काम छत्ते के प्रोटेक्शन से संबंधित नहीं है। हमेशा स्टिंग करने या डंक मारने का काम होता है वर्कर बी का, जो कि छत्ते के प्रोटेक्शन और बाकी सारे कामों में अपने आप को व्यस्त रखती है। तो इस तरह से तीन मेन कास्ट है किसी भी मधुमक्खी के छत्ते में, और इन तीनों के ही अपने अपने स्पेसिफिक फंक्शन हैं जिससे कोई भी हनी बी का हाइव मेंटेन रहता है। Thank you.